चलिए आज बनाते हैं sabudana khichdi, एकदम खिला खिला। देखने में ये जितना अच्छा लग रहा है ना, सच मानिए खाने में भी ये बहुत ही ज़्यादा लाजवाब लगता है। आप व्रत में हैं या बिना व्रत के, आप इसे बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। साबूदाना वैसे भी सेहत के लिए बहुत अच्छी चीज़ है, तो आप इसे जब मर्जी एंजॉय कर सकते हैं। तो आइए बनाते हैं एकदम खिला खिला sabudana khichdi. तो इस रेसिपी को बनाने के लिए ना मैं इस्तेमाल कर रही हूँ एक छोटा कप साबूदाना। देखिए पहले साबूदाना को ना दो तीन बार पानी से अच्छे से साफ़ कर लें और उसके बाद जितना हमने साबूदाना लिया है ना उतना ही उसमें पानी डालकर करीब पाँच से छः घंटे के लिए आप रख दें। उसके बाद हम sabudana khichdi बनाएंगे। इससे क्या है, इतनी देर में ना साबूदाना अच्छे से फूल जाएगा। अब एक पैन गरम करें और उसमें डाल दें एक चम्मच के करीब देसी घी। देखिए व्रत है तो आप देसी घी का इस्तेमाल करें, नहीं तो किसी भी तेल में आप इसे बना सकते हैं। हल्का गर्म हो जाने के बाद इसमें एक छोटा चम्मच जीरा डाल दें। कुछ सेकंड्स के बाद इसमें बारीक किया हुआ हरी मिर्च डाल दें। हरी मिर्च आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए अब मैं इसमें डाल रही हूँ करी पत्ता। ताज़ा करी पत्ता है, अगर आपके पास अवेलेबल है तो डालें, नहीं तो आप इसके बिना भी ये रेसिपी बना सकते हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू। आलू को उबाल लें, उसके बाद इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर लें इस तरीके से। अब बस, अब करना कुछ नहीं है, गैस का फ्लेम जो है ना वो मीडियम से हाई पर करें या हाई पर करके इसको तीन चार मिनट या पाँच मिनट के लिए ना लगातार चलाते हुए थोड़ा सा भून लेंगे। बस आलू के ऊपर ना हल्का सा एक लेयर आ जाएगा, सुनहरा हो जाएगा, बस इतना ही हमने इसे भूनना है। अब इसमें डाल देंगे आधा कप, या आप कम डालना चाहते हैं तो कम डाल दें। ये भुना हुआ मूंगफली है। मूंगफली को हल्का सा क्रश कर लें, हल्का सा तोड़ लें, उसके बाद इसमें डालें। अब इसमें सेंधा नमक मैं डाल रही हूँ। व्रत है तो सेंधा नमक का इस्तेमाल करें, नहीं तो आप नॉर्मल नमक इसमें डाल सकते हैं। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें डाल देंगे साबूदाना। देखिए कम से कम पाँच से छः घंटे ना आप ज़रूर भिगो कर रखें, तभी ये जो sabudana khichdi है ना एकदम खिला खिला बनकर तैयार होगा। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद ना अब इसे हमने ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं होती है या इसमें पानी वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं होती है। बस अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे हम ढक कर एकदम धीमी आंच पर करीब दस मिनट के लिए छोड़ देंगे।
इतनी देर में क्या है, ये जो साबूदाना है ना अच्छे से स्टीम में, अपने ही स्टीम में पक जाएगा। तो देखिए पूरे दस मिनट हो चुके हैं और ये जो साबूदाना है ना एकदम खिला खिला बनकर तैयार हो चुका है। देखिए गैस का फ्लेम जब आप बंद कर देना तो बस एक बार चलाकर वापस से इसे पाँच मिनट ढक कर छोड़ दें। आप देखेंगे एकदम खिला खिला sabudana khichdi बनकर तैयार हो गया है। लास्ट में इसमें बारीक किया हुआ धनिया पत्ती डाल दें और एक नींबू का रस डाल दें। इससे क्या है, ये जो sabudana khichdi है ना एकदम खाने में लाजवाब लगेगा। तो जिस तरीके से मैंने बताया है ना उस तरीके से आप बना कर देखें, कभी भी आप sabudana khichdi बनाएंगे ना एकदम खिला खिला बनेगा। खाने में तो अच्छा लगता ही है, सेहत के लिए भी बहुत ही अच्छी चीज़ है। इसे आप जब मर्ज़ी इंजॉय कर सकते हैं। बस टाइम वही लगना है कि साबूदाना को हमने पहले से भिगो कर रखना है करीब पाँच से छः घंटे के लिए, तभी ये जो sabudana khichdi है ना अच्छा बनकर तैयार होगा। एक कप साबूदाना ले रहे हैं तो एक कप पानी डालकर इसे आप भिगो कर रख दें और उसके बाद इसे बनाकर आप जब मर्जी इंजॉय करें। तो उम्मीद करती हूँ रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और चैनल को subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.